हलो दोस्तो नमस्कार आपका हमारे यूटूब चैनल पर स्वागत हैं आए देखते हैं इतिहास का एक और नया पैट्टी सेट अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस सब्सक्राइब कर लें कोकि हम पेली एक नया प्रेटिस से लेकर आते हैं आईए देखते हैं question अगर इससे पहले का आपने question नहीं देखा है तो आप हमारे playlist में जाकर के सारे प्रशन देख सकते हैं और उसे हल कर सकते हैं बाल विवाह की प्रथा आरंब हुई option है गुप्त काल में, कुसाड काल में, मौर काल में या इन में से कोई नहीं तो बाल विवा की प्रता आरम हुई गुप्त काल में सोने के सरबादिक सिक्के किस काल में जारी किये गए थे option है गुप्त काल में, कुसाड काल में, मौर काल में या हर्चवर्धन के काल में तो सोने के सरबाधिक सिक्के गुप्त काल में जारी किये गए थे option यह आपका राइट अंसर हो जाएगा किस गुप्त कालीन सासक को कभी राज कहा जाता है option है चंद्र गुप्त मौर, कनिश्क, समुंद्र गुप्त या कुमार गुप्त तो समुंद्र गुप्त कालीन सासक को कभी राज कहा जाता है गुप्त राजवन्स किस लिए परसिद्धा option है समराजवाज, कलायों स्थापति, राज़स्यों भूमिकर या यह सभी तो गुप्त राजवन्स कलायों मस्थापत के लिए परसिद्ध था, option B आपका right answer हो जाएगा मुझरिस किस राज़ का प्रमुख बंदरगाह था, option है चेर, कदंब, चोल या इन में से कोई नहीं तो मुझरिस चेर राज़ का प्रमुख बंदरगाह था, option A आपका right answer हो जाएगा गुप्त वन्स का संस्थापक कौन था, option है स्रीगुप्त, घटोत, चक गुप्त या चंदरगुप्त या इन में से कोई नहीं तो गुप्त वन्स का संस्थापक स्रीगुप्त था, option A आपका right answer हो जाएगा गुप्त साजकों की सरकारी भासा थी, option है पाली, संस्कृत, हिंदी या प्राकृति तो गुप्त साजकों की सरकारी भासा, संस्कृत भासा थी, option B आपका right answer हो जाएगा नेक्ट कोशेंग देते हैं प्राचीन भारत में निमलिखित में से कौन सी एक लिपी दाईयोर से बाईयोर लिखी जाती थी ओप्शन है खरोष्टी, B. सारदा, C. नंदनगरी, D. इन में से कोई नहीं तो प्राचीन भारत में निम लिखित में से खरोष्टी लिपी दाईयों और से बाईयों लिखी जाती थी ओप्सन ये आपका राइट एंसर हो जाएगा भीम बेद का किसके लिए प्रसिद्ध है ओप्सन C आपका राइट एंसर हो जाएगा निम लिखित में से कौन सा एक प्राचीन भारत में बेपारियों का निगम था ओप्सन A परिशत B मड़ी ग्राम C अष्ट दिगच बीन में से कोई नहीं तो निमलिकित मैसे मड़ी ग्राम एक प्राचीन भारत में बैपारियों का निगम था option B आपका right answer हो जाएगा next question देखते हैं मानुद्वारा सरपर्थम परियुक्त अनाज था option A चावल, B गेहूं, C बाजरा, D जो तो मानुद्वारा सरपर्थम परियुक्त अनाज चावल था option A आपका right answer हो जाएगा गुर्जरों को किस साशग ने पराजित किया तो गुर्जरों को हर्चवर्धन साशग ने पराजित किया था option B आपका right answer हो जाएगा option A सारनाथ में, B कपिलवस्त में, C बैसाली में, D या इन में से कोई नहीं option B आपका right answer हो जाएगा next question दिखते हैं option A कुसी नगर, B बाध गया, C बैसाली, D सारनाथ तो गौतम बुद्धि ने अपना परतम उपदेश शारनाथ में दिया था option D आपका right answer हो जाएगा अगला प्रशन देखते हैं बाध धर्म यूम जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके सासनकाल में दिये गए थे option A असोक, B बिन्दुसार, C अकबर, D बिम्बिसार तो बाध धर्म यूम जैन धर्म दोनों के उपदेश बिम्बिसार शासनकाल में दिये गए थे option D आपका right answer हो जाएगा महावीर की मिर्त्यू कहां होई थी option है कुल गुमले, B पावापुरी, C लुम्बनी, D इन में से कोई नहीं तो महावीर की मिर्त्यू पावापुरी में होई थी option B आपका right answer हो जाएगा सिध्धार्थ को ग्यान प्राप्ति कहां होई थी option है सारनात, B गया, C वारणासी, D कुसी नगर तो सिध्धार्थ को ग्यान की प्राप्ति गया में होई थी option B आपका right answer हो जाएगा भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्याधिक था option है A हिंदू यूनानी, B कुसान, C पार्थियन, D गुप्त का योगदान अत्याधिक था, option है आपका right answer हो जाएगा महत्मा बुद्ध किस छेत्रिये कुल के थे sorry यहां छेत्रिये न होकर के छत्रिये हो जाएगा तो महत्मा बुद्ध शाक छत्रिये कुल के थे option C आपका right answer हो जाएगा निम लिखित में से प्राचीनितम राजवन्स कौन सा है Option है कुसार, B. मौर, C. गुप्त, D. कौन तो निम लिखित में से प्राचीनितम राजवन्स, मौर, राजवन्स है Option B अपका राइट एंसर हो जाएगा मौरी समराज की अस्थापना किसी ने की थी Option है A. चंद्रगुप्त मौर, B. अशोक, C. बिंदुसार, D. ये सभी तो मौरी समराज की अस्थापना चंद्रगुप्त मौरी ने की थी Option A. आपका राइट एंसर हो जाएगा मौरी समराज में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था Option है तोल, दिनार, पण या काकड़ी तो मौरी समराज में प्रचलित मुद्रा का नाम पढ़ था Option C. आपका राइट एंसर हो जाएगा मौरी काल में सिच्छा का सरबाधिक प्रसिद्ध केंद्र था Option है नालंदा, B. तच्छसिला, C. वैसाली, D. उज्जैन तो मौरी काल में सिच्छा का सरबाधिक प्रसिद्ध केंद्र तच्छसिला था Option B. आपका राइट एंसर हो जाएगा साची का अस्तूप किसने बनवाया Option है A. गौतमबुद, B. खरगोन, C. असोक, D. चंद्रगुप्त तो साची का अस्तूप असोक ने बनवाया था Option C. आपका राइट एंसर हो जाएगा सिरी नगर की अस्तापना किस मौरिशासक ने की थी Option A. दसरत, B. बिंदुसार, C. असोक, D. इन में से कोई नहीं तो सिरी नगर की अस्तापना असोक मौरिशासक ने की थी Option C. आपका राइट एंसर हो जाएगा करवन्स का संस्थापक कौन था तो करवन्स का संस्थापक वासुदेव था Option C. आपका राइट एंसर हो जाएगा पुरुषपुर निमलिखित में से किसका दूसरा नाम है आप्सन है पाटल पुत्र, पंजाब, पेसावर या पटना तो पुरुसपुर निमलिखित में से पेसावर का दूसरा नाम है आप्सन सी आपका राइट एंसर हो जाएगा चरक किसके राज चिकत सकते आप्सन है असोग, चंद्र, गुप्ट, हर्स, वर्धन या कनिस्क तो चरक कनिस्क के राज चिकत सकते भारत में सरपर्थम स्वण मुद्राएं किस ने चलवाई? तो भारत में सरपर्थम स्वण मुद्राएं इंडो बैक पियन ने चलवाई थी यह option से आपका right answer हो जाएगा भारतिय रंग मंच में यवनिका का सुभारंब किस ने किया option है यह नानियों ने फार्थियनों ने कुसाडों ने या सकों ने तो भारतिय रंग मंच में यवनिका का सुभारंब यह नानिकोंने किया था option यह right answer हो जाएगा चरक और नागारजुन किसके दरबार की सोभा थे stretch और नागारजुन कनिस्क के दरबार की सोभा थे option c आपका right answer हो जाएगा निम लिकत में से किसने बड़े पैमाने पर स्वन मुद्राए चलाई थी आप्सन है मौरियों ने, शुंगों ने, ग्रीक वास्यों ने या कृसाड साजकों ने तो निमलिखित मैं से कृसाड साजकों ने बड़े पैमाने पर स्वन मुद्राएं चलवाई थी आप्सन डी अपका राइट एंसर हो जाएगा भारतियों के महान रेशम मार्ग किसने आरंब कराया आप्सन है कुमार गुप्त, कनिस्क, असोक या मौरि तो भारतियों के महान रेशम मार्ग कनिस्क ने आरंब कराया था आप्सन बी अपका राइट एंसर हो जाएगा सुंग वंस के बाद किस वंस ने भारत पर राज किया option है कन गुप्त सात्वाहन या कुसाड तो सुंग वंस के बाद कन वंस ने भारत पर राज किया option है आपका right answer हो जाएगा किस चीनी जनरल ने कनिस्क को हराया था तो पेंचाओ चीनी जर्णल ने कन इसको हराया था option B आपका right answer हो जाएगा प्राचीन भारत में निम्न मेजिक किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए तो प्राचीन भारत में निम्न मेजिक कुसार ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए Option A आपका right answer हो जाएगा तो तमिल का गवरोगरांत जीवक चिन्तामडी जैन धरम से सम्बन दित है Option D आपका right answer हो जाएगा निम ने लिखिदा राज वनसो में किसका उलेक संगम साहित में नहीं हुआ है तो निम लिखिदा में राज वनसो में कदमब काउलेक संगम साहित में नहीं हुआ है Option C आपका राइट अंसर हो जाएगा गुप्त वंस का वहराजा कौन था जिसने हूडों को भारत पर आक्रमण करने से रोका तो गुप्त का वह राजा असकंद गुप्त था जो हूडों को भारत पर आकमण करने से रोका था option B आपका right answer हो जाएगा next question दिखते हैं गुप्त काल के सरबाधिक लोग प्रिये देवता कौन थे? तो गुप्त काल के सरबाधिक लोग प्रिये देवता विश्णू थे option C आपका right answer हो जाएगा तो thanks for watching my video अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आये हो तो please इसे like, share, comment जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करना बिल्कुल न भूलें Thank you